साल की शुरुआत धमाकेदार होनी चाहिए, <laughs> धुआंधार होनी चाहिए।
दोस्तों फिलहाल Shahrukh Khan की फिल्म पठान ने बॉक्स ऑफिस पर तूफान मचा रखा है। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कलेक्शन करके अब तक के सारे बड़े रिकॉर्ड्स अपने नाम कर लिए हैं। यहां तक कि केजीएफ चैप्टर 2, बाहुबली 2 जैसी फिल्मों के रिकॉर्ड तोड़कर यह फिल्म आसमान की बुलंदियों पर पहुंच चुकी है। तो वहीं फिल्म पठान ने बॉलीवुड की पूरी तरह से वापसी करा दी है। लेकिन दोस्तों साल 2023 में ही कुछ ऐसी बड़ी फिल्में रिलीज होने वाली है जो पठान फिल्म के रिकॉर्ड एक झटके में ही तोड़ देंगी। जहां दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सलमान खान की किसी का भाई किसी की जान, जिसका बस बहुत ही शानदार तरीके से क्रिएट हो चुका है और फैंस फिल्म का बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं और उम्मीद है कि अपने फर्स्ट डे पर ही फिल्म बॉक्स ऑफिस पर तूफान ला देगी। और वहीं दूसरी तरफ साल 2023 में सबसे पहले अगर किसी फिल्म की चर्चाएं थी तो वो थी पठान, और अब किसी फिल्म की सबसे ज्यादा चर्चाएं है तो वो है सनी देओल की फिल्म गदर 2, जो पठान फिल्म के रिकॉर्ड एक झटके में ही तोड़ के एक साइड में कर देगी। तो पठान फिल्म अपने पहले 21 दिनों में टोटल कितनी कमाई करने में कामयाब हो चुकी है, सलमान खान की किसी का भाई किसी की जान अपने फर्स्ट डे पर कितना Box Office Collection कर सकती है, और वहीं और वहीं सनी देओल की फिल्म गदर 2 अपने फर्स्ट डे पर कितना Box Office Collection कर सकती है। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप Shahrukh Khan, सलमान खान और सनी देओल को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों अगर सबसे पहले बात करें किसी का भाई किसी की जान फिल्म की, तो मैं आपको बताता चलूं कि इस फिल्म का नाम सबसे पहले कभी ईद कभी दिवाली था, लेकिन इसका टाइटल चेंज कर दिया गया और फिल्म का टाइटल हो चुका है किसी का भाई किसी की जान। फैंस इस फिल्म के लिए बहुत ज्यादा एक्साइटेड है। सलमान खान भी काफी दिनों के बाद अपनी फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज करने जा रहे हैं और इस फिल्म का जो बज़ है वो बहुत ही शानदार तरीके से क्रिएट हुआ है। मैं आपको बताता चलूं कि फिल्म का टीजर रिलीज हो चुका है, फिल्म के पोस्टर रिलीज किए जा चुके हैं और अभी हाल ही में फिल्म का गाना नहीं हो लगता दिल भाई साहब रिकॉर्ड ही तोड़ डाले हैं। और उम्मीद है कि जब ये फिल्म अपने फर्स्ट डे पर रिलीज होगी सिनेमाघरों में तो ये फिल्म अपने पहले ही दिन से तूफान मचा देगी। फरहाद सामजी के डायरेक्शन में ये फिल्म बनी है जिसमें सलमान खान के साथ वेंकटेश और पूजा हेगड़े भी हमें नजर आने वाले हैं और उम्मीद है कि सलमान खान की ये फिल्म पूरे इंडिया में लगभग 4500 से भी ज्यादा स्क्रीनों पर रिलीज की जाएगी और फिल्म अपने फर्स्ट डे पर ही लगभग 45 करोड़ रुपए की ओपनिंग लेती हुई हमें नजर आएगी, जो कि अपने आप में काबिल तारीफ कलेक्शन होगा और रिकॉर्ड तोड़ कलेक्शन होगा। और अगर फिल्म को रिव्यू अच्छे मिल गए तो आप ये मान के चलिए कि सलमान खान की फिल्म बॉक्स ऑफिस पर तूफान मचाकर अपने वीकेंड पर ही 200 करोड़ का आंकड़ा पार कर लेगी।
लेकिन दोस्तों अब यहां पे बात करें हम फिल्म गदर 2 की, तो गदर 2 का जिस तरह से बस क्रिएट हुआ है और जिस तरह से फैंस इस फिल्म के लिए एक्साइटेड है, जिस तरह से फैंस इस फिल्म का इंतजार कर रहे हैं, तो उम्मीद है कि अपने फर्स्ट डे पर ही ये फिल्म 100 करोड़ रुपए तक की ओपनिंग करती हुई हमें नजर आएगी। अनिल शर्मा के डायरेक्शन और प्रोडक्शन में ये फिल्म बन रही है और जैसा कि आप सभी जानते होंगे साल 2001 में फिल्म गदर ने बहुत ज्यादा गदर मचाया था, ऑडियंस को पूरी तरह से ये फिल्म पूरी तरह से पसंद आई थी और अब उसी का सीक्वल रिलीज होने जा रहा है 11 अगस्त को गदर 2। और गदर 2 में हमें सनी देओल के साथ अमीषा पटेल नजर आने वाली है और वहीं फिल्म को लगभग पूरे इंडिया में 5000 स्क्रीनों से भी ज्यादा पर रिलीज किया जाना है। और जैसा कि आप सभी जानते होंगे फिल्म का बजट लगभग 100 करोड़ रुपए रहने वाला है और उम्मीद है कि गदर 2 अपने फर्स्ट डे पर 100 करोड़ रुपए की ओपनिंग पूरी दुनिया से लेती हुई हमें नजर आएगी, जो कि काबिल तारीफ कलेक्शन होगा। लेकिन अब दोस्तों यहां पे बात करें पठान फिल्म के Box Office Collection की, तो मैं आपको बताता चलूं कि पठान फिल्म ने जिस तरह से बॉक्स ऑफिस पर धूम मचाई है और अभी फिल्म को रिलीज हुए इक्कीसवां दिन चल रहा है, फिल्म ने जितने बड़े बड़े रिकॉर्ड अपने नाम कर लिए हैं, इन रिकॉर्ड्स का टूटना बड़ा ही मुश्किल होगा। मैं आपको बताता चलूं कि सिद्धार्थ आनंद के डायरेक्शन में ये फिल्म बनी है जिसका बजट लगभग 250 करोड़ रुपए का था और Shahrukh Khan के फैंस और बाकी दूसरी जनता को भी ये फिल्म बहुत ज्यादा पसंद आई और इंडिया के साथ साथ पूरी दुनिया में इस फिल्म को बहुत ज्यादा प्यार मिला और यही वजह रही कि फिल्म अब एक हजार करोड़ मतलब एक हजार करोड़ ही बनने जा रही है। मैं आपको बताता चलूं कि पठान फिल्म ने अपने 18 दिनों में इंडिया से 476 करोड़ रुपए की कमाई कर ली थी, तो फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन था अपने पहले 18 दिनों का 924 करोड़ रुपए। फिर 19वें दिन फिल्म ने कमाए पूरे इंडिया से 13 करोड़ रुपए, तो 20वें दिन पूरे इंडिया से फिल्म का कलेक्शन रहा 4 करोड़ 20 लाख रुपए का। और पहले 20 दिनों में पठान फिल्म ने जहां इंडिया से चार सौ तिरानवे करोड़ 25 लाख रुपए कमा लिए थे, तो वही फिल्म का वर्ल्ड वाइड टोटल कलेक्शन नौ सौ तिरपन करोड़ रुपए हो चुका था, जो अपने आप में काबिल तारीफ था। अब दोस्तों बात करूं मैं 21वें दिन यानी कि आज की, तो दोस्तों आज भी ये फिल्म पूरे इंडिया से लगभग 6 करोड़ रुपए कमाती हुई हमें नजर आ रही है। और फिल्म का जो टोटल Box Office Collection है वो 500 करोड़ रुपए के बिल्कुल करीब यानी कि 499 करोड़ रुपए हो जाएगा अपने पहले 21 दिनों में इंडिया के अंदर। तो वही फिल्म वर्ल्ड वाइड में नौ सौ पैंसठ करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर जाएगी, जो कि अपने आप में काबिल तारीफ और एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड होगा। लेकिन दोस्तों आपको इन तीनों फिल्मों में किस फिल्म का सबसे ज्यादा इंतजार है? पठान फिल्म आप देख चुके हैं, ये फिल्म आपको कितनी पसंद आई है, आप सबसे ज्यादा किस फिल्म को सपोर्ट करोगे, कमेंट में जरूर बताइएगा।